नमस्कार मेरे किसान भाईयो स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में किसान भाईयो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं केले की उननत खेती के बारे में जानने वाले हैं केले की खेती के बारे में संपूर्ण जानकारी A to Z ग्यान लेने वाला है इस वीडियो में किसान भाईयो जानने वाले हैं उननस सिलकिस्मों के बारे में सही समय के बारे में जब आप खेत में रुपाई कर सकते हैं किसान भाइयों जलवाईयों से लगा कर temperature म्रेदा की pH value क्या होनी चाहिए, साथ इसाथ bed का निर्मान कैसे करना है, plantation कैसे करना है, कितनी दूरी पर आपको plant की रूपाई करना है, खात का management कैसे करना है, कब कौन सा और कितना खात देना है, साथ इसाथ आपको दवाई का management कैसे कर किस प्रकार से इस प्रेश को सारा कुछ बताने वाला इस वीडियो और इसी वीडियोको लाश्ट तक जरूर देख हैं और यह वीडियो जहां भी आपको पसंद आ जाए उसी वक्त से लाइक और शेर जरूर करदे और हां हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले किसान भायो साथ ही साथ बेल आइकन दबाना तो कंपल सरी ही वो दबाए बिना तो आप जाएंगे ही नहीं किसान भायो सबसे पहले हम सुरुआत करते हैं केले की खेती के बारे में और जानते इसकी 19 सिल किस्मों के बारे में किसान भाईयो दुनिया भर में इसकी कई उननस सिल्क इसमें पाई जाती है सो से भी जादा वेराइटी पूरी दुनिया में प्रचलीत है कई पर पहाडी केले की वेराइटीया प्रचलीत है तो कहीं पर मैनानी केले की वेराइटीया प्रचलीत है लेकिन किसान भाईयो भारत वर्स में सबसे ज़्यादा जिन केले की रुपाई की जाती है वो है G9 वेराइटिया जी हाँ मेरे किसान भाईयो G9 वेराइटी एक ऐसी वेराइटी है जिसका उतपादन काफी बढ़िया है साथी साथ इसमें रोग भी बहुत कम लगते हैं उत्पादन की बात करें तो इसका उत्पादन 30 से 35 किलो तक एक प्लांट से आप उत्पादन ले सकते हैं किसान भाईयो बस इसमें एक ही चीज़ा आपको करनी होती है सही समय पर जब आप इसकी रुपाई करने जा रहे हैं तो उससे पहले आपको पोधे की जड़ो का उपच कर सकते हैं उपचारित पोधा आपका ज़्यादा उत्पादन देता है साथी साथ इसमें रोगों का खत्रा फंगस का अटेक हो रूनी का अटेक हो या दिमक का अटेक हो यह कम लगता है इसलिए केले की जब भी आप रुपाई करे तो इसका उपचार जरूर कर ले किसान भ दो समय ऐसे होते हैं जब आप केले की रुपाई आप अपने खेत में कर सकते हैं या तो आप इसकी गांठों की रुपाई कीजिए या फिर नरसरी से टीशू कल्चर से उत्पन पोधों की रुपाई कीजिए जी हां मेरे किसान भाईयो दोनों ही इस्तिती में आपको certified nursery में तयार पोधो की ही रुपई अपने खेत में करें इससे उत्पादन में थोड़ा अंतर आपको देखने को मिल सकता है किसान भाईयों दोनों ही परिस्तितियों में आपको खर्चा लगभग समान ही आएगा गाठे थोड़ी सस्ती जरूर पड़ेगी लेकिन आप जुन और जुलाई महीने में इसकी रुपाई कर सकते हैं ये बरसात का समय होता है तो सुरुवाती समय में जो सिचाई का मैनेजमेंट है वो भी आपको इतना ज्यादा परिसान नहीं करेगा इसलिए हमारी राय माने तो आप जून और जुलाई महीने में ही इसकी की बात है वहां भी इसकी रुपाई कर सकते हैं वह भी बहुत बढ़िया उत्पादन देती है किसान भाईयो अब हम बात कर लेते जलवाईयो की जी हां मेरे किसान भाईयो किस प्रकार की जलवाईयो में इसकी खेती की जा सकती है किसान भाईयो केले की खेती दक्षिन भारत म सबसे ज़्यादा की जाती है और वहां की जलवाईयों तो आपको मालम है नर्म और आद्र जलवाईयों है किसान भाईयों टैंपरेचर 10 से 12 डिग्री मिनिमम और ज़्यादा से ज़्यादा 35 से 40 डिग्री तक आप ये फसल आपको अच्छा उत्पादन दे सकती है अगर 40 डिग्री से ज़्यादा टैंपरेचर जाता है या फिर 10 डिग्री से नीचे टैंपरेचर आता है तो इसके उत्पादन में थोड़ा फरक थोड़ा अंतर आपको देखने को मिलता है लेकिन फिर भी आप इसकी खेती कर सकते हैं आपको इतनी ज़्यादा परिसानी नहीं जलवायू करते हैं बिट्टी के ऊपर मृदा की ओपर क्यूंकि आपका जो पौधा है उसको सारे पौशक्ततो तो मिलने वाले किसान भायो म्रदा अगर स्वस्थ होगी सही होगी तो आपका पोधा बहुत ही बढ़ियां से ग्रो करेगा इसलिए हम आपको बताएंगे कि आप इसकी रुपई अपने खेत में करने से पहले म्रदा की जहाँ जरूर करवा ले उसकी पीएच वैल्यू जरूर पता करवा ले और अगर पीएच वैल्यू थोड़ी गड़बर लग रही है तो इस हिसाब से उसमें आप जिपसम वगएरा डाल कर या फिर चूना वगएरा डाल कर उसे अच्छे से उसकी लेवल तक ले आएं किसान भायो इसके लिए पीएच वैल्यू आपको कैसे भी करके म्रिदा का पांस से साथ रे साथ या फिर आठ तक लाना है किसान भायो इस बीच में अगर आपके म्रिदा का पीएच वैल्यू है तो आपको डरने की जरूरत नहीं है म्रिदा से खत्रा खत्म है आपके लिए किसान भायो अब हम बात कर लेते हैं कि मृदा की बात कर ली लेकिन किस प्रकार की मिट्टी में उत्पादन जादा देगा किसान भायो वेसे तो भारी मिट्टी में सभी फसले सबसे जादा उत्पादन देती है किसान भाइयो अब हमने मिट्टी की भी बात कर ली अब बात कर लेते हैं खेत की तैयारी की किसान भायो किस प्रकार से केले की खेती के लिए आपको खेत की तैयारी करनी चाहिए सबसे पहले तो आपको अपने खेत की गहरी जुताई करवा लेनी चाहिए गहरी चुताई करवाने के लिए आप पल्टी पुलाओ का इस्तिमाल कर सकते हैं किसान भाईयो एक बार मट्टी को जैसे ही आपने पल्टी पुलाओ से पलड दिया उसके अंदर जहरीली गेसे या जहरीले बैक्टीरिया वगेरा है जो की जड़ो को नुकसान पहुचा सकते थे आपके प्लांट को उनको आपने बाहर कर दिया यानि कि आपकी मट्टी को आपने एक बार फिर से स्वस्त कर लिया है जी हाँ मेरे किसान भाईयो पल्टी पुलाओ के बाद में जैसे कि आप जानते हैं और एक बार फिर से आपकी मिट्टी जरासी चल जाती है जिससे होता ये है कि आपको और स्वस्त मिट्टी प्राप्त हो जाती है किसान भाईयो इसके बाद में यदि आप गोबर की खाट डालना चाहते है जे भी खाट डालना चाहते या फिर composed खाट डालना चाहते आपकी मर्जी है लेकिन गहरी जुदाई के तुरंत बाद अपने खेत में इनको डाल दे अच्छे से फिर आप इसमें रोटा विटर जरूर चलवा दे किसान भाईयो लेकिन इसके बीच में एक पैच है आप अगर रोटा विटर चलवाने से पहले गोबर की खाट के तुरंत बाद सूपर खाट आपके खेत में डाल देते हैं तो उससे आपको एक फाइदा मिलेगा जो बहुत ही बढ़िया फाइदा है यह अन्य वीडियो वाले आपको नहीं बताएंगे किसान भाईयो उससे यह होगा कि आपकी जो खेत है उसमें गोबर की खाट आप कैसे लाएं कहां से लाएं किस परिस्थिती में गोबर की खाट पड़ी थी कच्ची थी या पूरी से पकी हुई थी यह आपको पता नहीं होता है जिससे होता यह है कि इसके कारण रूनी दिमक और अन्य फंगस की जो समस्या है वो आपके खेत में आने लगती है लेकिन गोबर की खाट की तूरंत बाद अगर आप यहाँ पर सूपर खाट डाल देते तो यह समस्या आपकी खत्म हो जाती है इसलिए हमारी राय है कि लगबग दो बोरी के हिसाब से एक एकर जमीन में आप सूपर खाट जरूर डाल दे किसान भाईयो इससे आपको जरूर फायदा मिलेगा जरूर अच्छा उत्पादन मिलेगा आपकी जड़े स्वस्त रहेगी किसान भाईयो मिट्टी को स्वस्त करना मतलब किसी भी पोधे की जड़ो को स्वस्त करना और जड़ो से ही सारे पोशन पोधे तक जाते हैं यानि कि पोधे को स्वस्त करना किसान भाईयो जैसे ही आपने मिट्टी को स्वस्त कर लिया सूपर खाट डाल दी गोबर की खाट डाल दी जीवास्म की मात्रा बढ़ा दी अब बात आती ही कि आप इसमें रोटा विटर बढ़े ही प्यार से चलवा कर इसे भुरुरी कर दीजिए समतल कर दीजिए और ऐसी कर दीजिए कि आगे चल कर जल भराओ की समस्या ना आए किसान भाईयो ऐसा करने के बाद में अब आपका खेट तयार है बैड बनाने के लिए किसान भाईयो अब आपको बैड बनाने की तयारी सुरू कर देनी चाहिए बैट कैसे बनाना चाहिए, कितनी दूरी पर बनाना चाहिए यही हम अगली बात आपको बताने वाले है किसान भाईयो अब आप इसके लिए धाई फिट चोड़े बैड ले सकते है किसान भाईयो, mulching अगर आप भिचाना चाहते तो 2 फित चोड़े बैड भी चल जाएंगे लेकिन अगर आप बिना mulching के बनाना की केती, केले की केती करना चाहते हैं तो धाई फित चोड़े बैड लीजिए, उसके दोनों तरफ आप irrigation के लिए drip system भिचा सकते हैं किसान भायो बीच में आपका पौधा आएगा अब आपको एक जो बैड है और दूसरा बैड है उसकी बीच की दूरी 6 फिट रखनी है बैड की उचाई 1 फिट रखनी है पौधे से पौधे की दूरी जब आप प्लांटेशन करेंगे तब आपको लगबख 5 फिट 6 फिट या 7 फिट जैसे भी आपकी मर्जी हो वो हम आगे बताने वाले हैं आपको उस हिसाब से रखनी है किसान भायो अब हमने आपको बता दिया बैड कैसे दयार करते हैं अब मैं बताने वाला हूं कि बैड बनाने के बाद में आपको क्या करना है बैड बनाने के बाद में आपको कर देने खड़े जी हां मेरे किसान भायो बैड पर जहां भी आप इसकी रुपाई करने वाले वहां पर आपको खड़े कर देना है एक फिट चोड़ा और एक फिट गहरा गड़ा आपको कर लेना है एक फिट चोड़ा और एक फिट गहरा गड़ा करने के बाद में अब आप इसे एक महीने के लिए खाली छोड़ दीजिए जिहां मेरे किसान भाईयो पूरा एक महीना कड़ी धूप के लिए इसको छोड़ देना है किसान भायो यदि आपको जून महीने या जुलाई महीने में रूपाई आपके खेत में करनी है केले की पोधे की तो आप इसकी तैयारी महीने या उससे भी पहले अपरेल महीने से सुरू कर सकते हैं यानि कि जो ये प्रक्रिया हम आपको बता रहे हैं ये अपरेल और मई महिने में ही आपको कर लेनी है अब आपके खड़ों में जितनी भी जी हां मेरे किसान भायो बैक्टिरिया या फिर फंगस मौझूद होंगे वो धूप के कारण नस्ट हो जाएंगे आपके खड़े भी बहुत बढ़िया हो जाएंगे किसान भायो अब आपके खड़ों में आप यहां पर यह यह खाद जो मैं आपको लिस्ट बताने वाला हूँ जो आपको वीडियो में सामने दिख रही है यह यह खाद मिक्स करना है यानि आपको 150 किलोग्राम SSP सिंगल सूपर फासपेड 25 कि किलोग्राम DAP और रियेजेंट 10 किलोग्राम गोबर की खाद आपको चार्ट राली आपने जो डाल दी है वो पहले ही डाल दी उससे लेना देना नहीं है यहां पर लेकिन रियेजेंट 10 किलो यह सारा कुछ मिक्स कर लिजे यानि 150 किलोग्राम SSP 25 किलोग्राम MOP 50 किलोग्रा बाद में इसमें से जो मिक्चर बनेगा उसका 50 से 70 ग्राम आपको लेना है और प्रत्ते गड़े में डाल देना है किसान भाईयों यह हमारा यहां तक का वीडियो हुआ जब आपको खेत की तैयारी कैसे खनना है